Hello everyone, good evening all of you. देखिए आज यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं Practice set नोट सेवन और आपके एग्जाम के लिए काफ़ी एक महत्वपूर्ण हो जाती है। देखिए हाल ही का एलआरसी का तो ऑलमोस्ट वैकेंसी आ चुका है और बीटीएससी के लिए कुछ काफ़ी कुछ कन्फ्यूजन है, बट हम दोनों ही एग्जाम के लिए जीएस पार्ट देखते हैं यहाँ पे। तो जैसे कि 24 स्टडी सेंटर के ऐप पे हम क्लास जो चालू किए ना, तो वो एलआरसी के लिए काम तो आएगा ही बट BTSC एग्जाम के लिए ही काम आएगा। दोनों ही एग्जाम में बेसिक ही क्वेश्चन पूछा जाएगा, जीएस बेसिक मॉडरेट, मतलब हर वो तरीका से हम कवर कराएंगे। डोंट वरी, वो मेरा काम होता है, वो मेरा जिम्मेदारी होता है। जब तक आपका एग्जाम नहीं होगा ना तब तक हम आपके साथ होंगे, इस चीज़ को मैं अभी भी बोल रहा हूँ और आगे भी हम आपके साथ ही होंगे, ठीक है। जो कि चार सौ निन्यानवे रुपये में हम क्लास स्टार्ट किए थे, जिसमें हम topic by topic topic by topic आपके क्लास का वीडियो प्रोवाइड करेंगे एंड टॉपिक बाय टॉपिक आपका क्लास नोट्स प्रोवाइड करेंगे। इनके बाद टॉपिक बाय टॉपिक आपका टेस्ट भी प्रोवाइड कराएंगे, ठीक है। और फुल टेस्ट भी होगा और करंट अफेयर का जो पार्ट है वो हम आपको एग्जाम को देखते हुए डिजाइन करेंगे। हालांकि थोड़ा बहुत अभी भी कवर कराएंगे क्योंकि बिहार है, बिहार में कुछ भी हो जाता है, सेशन लेट होता है तो करंट अफेयर भी उसी हिसाब से अपडेट करके पूछना होता है, तो इसीलिए हम आपके एग्जाम तक साथ होंगे। पीडीएफ हम क्या करेंगे, टेलीग्राम पे शेयर कर देंगे, तो इस वाले बात को हाईलाइट कर सकते हैं। और ये चैनल भी हम स्पेशली पूरा आप लोग के लिए ही डिजाइन किए हैं यहाँ पे। तो पहला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन बेसिक आता है, इसीलिए मैंने बेसिक ही क्वेश्चन आप लोग के बीच लेके आता हूँ यहाँ पे। तो एक स्वस्थ मनुष्य है, उसमें रक्त की कुल परिणाम होती है, कितना होती है, पाँच से छः लीटर होती है, तीन से चार लीटर होती है, आठ से दस लीटर होती है, दस से बारह लीटर होती है। अगर मैं इनका आंसर की बात करूँ, ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, पाँच से छः लीटर होती है। हालांकि इनके, इनका जो ऑप्शन है ना, इन ऑप्शन से हम कुछ एक्स्ट्रा रिलेट नहीं कर पा रहे हैं, यहाँ पे हम इन ऑप्शन के बारे में डिस्कस नहीं करेंगे, बट इनके बारे में थोड़ा सा देखने की कोशिश करें। जैसे कोशिश करें, रक्त एक तरल संयोजक, संयोजक मतलब कनेक्टिंग टिश्यू है। मनुष्य के शरीर में रक्त की मात्राओं शरीर के भीतर लगभग सात से आठ प्रतिशत होती है। मान लीजिए कोई सत्तर केजी के व्यक्ति है, उसमें लगभग पाँच से लेकर छः लीटर क्या होती है, ब्लड होती है यहाँ पे, ठीक है। और जो कि उनके संपूर्ण शरीर का भार का लगभग वन बाई थर्टीन परसेंट होता है। तो इस पॉइंट को एक बेसिक रूप में भी हाईलाइट कर सकते हैं। थोड़ा सा पीडीएफ में मिस्टेक लिखा गया टीम के द्वारा, बट इनको हम ठीक करके आपके बीच पीडीएफ टेलीग्राम पे शेयर कर देंगे यहाँ पे। क्वेश्चन टू देखिए, मच्छर को नियंत्रण हेतु प्रयोग वाली कीट भक्षी मछली कौन सा है, हिल्सा है या लेबियो है या गेम्बूसिया है या मिस्ट्स है। अगर मैं इसका आंसर की बात करूँ, गेम्बूसिया हो जाएगा, ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पे। थोड़ा सा अगर हम इनके बारे में देखने की कोशिश करें यहाँ पे, देखिए मैंने यहाँ पे काफ़ी कुछ इनके बारे में मेंशन किया हूँ। गेम्बूसिया ताजे पानी का एक मछली का एक प्रजाति है, यह मुख्य तौर पर मैक्सिको की खाड़ी और जल विभाजक में पाई जाती है। गेम्बूसिया फिश एक ऐसा मछली है जो तालाब कुआं में छोड़, छोड़ने से मच्छरों को नियंत्रित करने में मदद मिल सकता है। एक बेसिक रूप में ये पॉइंट को हाईलाइट कीजिएगा, काफ़ी महत्वपूर्ण होगा आपके एग्जाम के लिए।
फिर एक बेसिक क्वेश्चन है, एक हॉर्स पावर बराबर कितना वाट होता है यहाँ पे। देखिए टेक्निकल स्टूडेंट है तो हाल ही का आपको टेक्निकल पे भी फोकस करना होगा, इनके अलावा नॉन टेक वाले पार्ट मतलब जीएस वाले पार्ट पे भी फोकस करना होगा और Current अफेयर पे भी। डोंट वरी, मैं हूँ, Current अफेयर का टेस्ट वगैरह सारा कुछ अवेलेबल करवा दूंगा, थोड़ा सा आप हम पे भरोसा रखिए। मैं काफ़ी टाइम से बिहार के कई सारे एग्जाम देखता हूँ, स्पेशली तो मैं बीपीएससी का एग्जाम देखता हूँ, बट आप लोग के लिए मैं टेक्निकल बैकग्राउंड से हूँ तो इसीलिए सोचा कि चलो आप लोग को भी बीच में कुछ प्रोवाइड कराऊँ। तो बहुत ही एक मिनिमम चार्ज भी किया हूँ और क्लास भी स्टार्ट करने जा रहा हूँ ऐप पे ही, ठीक है, स्मार्ट कोर्स के रूप में होगा, पहले ही हम बता दे रहे हैं आपको। तो अगर मैं इनके आंसर की बात करूँ, ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। थोड़ा सा अगर हम इनके बारे में देखें, अच्छा कभी कभी इनका है ना एस आई यूनिट पूछ लिया जाता है, जैसे कि पावर का एस आई यूनिट क्या होता है, जूल बाय सेकेंड होता है, जिन्हें हम वाट भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं, जिन्हें हम वाट भी बोलते हैं। और एक वाट बराबर होता है जूल बाय सेकेंड होता है। और यहाँ पे बात एक हॉर्स पावर सात सौ छियालीस वाट होता है। एक बेसिक रूप में ये भी बात को आप हाईलाइट कर सकते हैं यहाँ पे। नाउ क्वेश्चन फोर देखें, इंटरनेट सिस्टम निम्न में से किस टेक्निक का प्रयोग किया जाता है? तो बस टेक्निक का प्रयोग किया जाता है नहीं, रिंग रिंग टेक्नोलॉजी का प्रयोग किया जाता है नहीं, स्टार टेक्नोलॉजी का प्रयोग किया जाता है नहीं, ट्री टेक्नोलॉजी का प्रयोग किया जाता है। ऑप्शन डी करेक्ट आंसर हो जाएगा। ये ट्री टेक्नोलॉजी का प्रयोग क्यों किया जाता है? क्योंकि जब आप देखोगे इनका कनेक्शन वगैरह देखोगे तो कुछ एक ट्री के आकार का ही होता है, इसीलिए इसका नाम भी रख दिया है ट्री टेक्नोलॉजी के द्वारा, ठीक है। नाउ क्वेश्चन फाइव यहाँ पे देखिए, और फाइव क्वेश्चन काफी अच्छा क्वेश्चन है, ये Current अफेयर के रूप में भी आप समझ सकते हैं इनको। स्वच्छ सर्वेक्षण किस मंत्रालय के द्वारा संचालित किया जाता है यहाँ पे ऑप्शन थोड़ा सा देखिए क्या है यहाँ पे, और फिर इनके बारे में डिस्कस कर लेंगे। यहाँ पे ऑप्शन थोड़ा सा देख लेते हैं। देखिए गृह मंत्रालय के द्वारा क्या? नहीं, गृह मंत्रालय के द्वारा नहीं। मानव संसाधन विकास मंत्रालय के द्वारा नहीं। स्वच्छ मंत्रालय के द्वारा बिल्कुल सी करेक्ट आंसर। केंद्रीय आवास एवं शहरी मामलों के मंत्रालय के द्वारा नहीं। अब एक चीज और यहाँ पे आप रिलेट कर सकते हैं, कल की डेट में आपका एग्जाम मान लीजिए तीन मंथ के बाद आ गया, या जब भी एग्जाम आ जाए, तो आप जब भी एग्जाम हॉल में जाते हैं ना, जैसे गृह मंत्रालय, तो गृह मंत्रालय के द्वारा एक साल में कौन-कौन सी योजनाएं या कौन-कौन सी रिपोर्ट या कौन-कौन सा इंडेक्स जारी किया गया, एक बेसिक रूप में इन सभी के बारे में जितने मंत्रालय के हैं उन सभी के बारे में जानकारी होना चाहिए, ठीक है। तो संयम रखिए, हम खुद ही अपने अकॉर्डिंग कवर करा देंगे, जितना बेस्ट होगा हम इतना बेस्ट देंगे आपके जीएस में, ठीक है। नाउ क्वेश्चन फाइव यहाँ पे देखने, क्वेश्चन सिक्स यहाँ पे देखें, हर साल विश्व पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है? पाँच जून को मनाया जाता है, या छः जून को मनाया जाता है, या पाँच दिसंबर को, या छः दिसंबर को। अगर मैं इनका आंसर की बात करूँ तो पाँच जून को मनाया जाता है हर साल। पहली बार कब मनाया गया था? तो उन्नीस सौ बहत्तर में मनाया गया था। मगर उन्नीस सौ बहत्तर में मनाने की बात कही गई थी, मगर स्पेशली फिर वो उन्नीस सौ छिहत्तर, उन्नीस सौ तिहत्तर से एक साल के बाद मनाया था, और भारत उन्नीस सौ चौहत्तर से मनाना स्टार्ट किया था पाँच जून को, ठीक है। अच्छा, ये इनको ऑर्गेनाइज, इनको लीड कौन करता है? तो संयुक्त राष्ट्र यूएनए के द्वारा किया जाता है बेसिक रूप में। अच्छा, इनको मनाने का उद्देश्य क्या होता है? तो ऑलमोस्ट आप लोग में से काफ़ी समझदार है, पर्यावरण का स्थिति बहुत ज़्यादा है, जो कि आप लोग देखते हुए होंगे, वाटर का बहुत ही ज़्यादा स्थिति खराब होती जा रहा है और आने वाला टाइम में और भी भयंकर स्थिति देखने को मिलेगा, ठीक है। तो बस इसी सबको याद के लिए, इसी सब के, इसी की याद में, ताकि हमें पर्यावरण को किस तरह बचाना है, इसी की याद में पाँच जून को हर साल ये मनाया जाता है। एक बेसिक रूप में ये भी आप जानकारी रख सकते हैं।
नाउ क्वेश्चन नेक्स्ट यहाँ पे देखिए, गुलाम वंश का प्रथम शासक कौन था यहाँ पे? तो गुलाम वंश का प्रथम शासक है ना, हालाँकि ये जितने भी शासक है ये सारे के सारे गुलाम वंश के ही शासक थे, मगर ये प्रथम शासक पूछ रहे हैं तो ऑप्शन बी करेक्ट आंसर हो जाएगा। बट इनका जो आंसर है ना वो मिस्टेक से इल्तुतमिश से लिखा गया है, नहीं पहले शासक कुतुबुद्दीन ऐबक थे यहाँ पे, हाल ही का गुलाम वंश के संस्थापक भी माने जाते हैं। तो एक बेसिक रूप में भी हाईलाइट कर सकते हैं, हाल ही का 1206 में गुलाम वंश का ये स्थापना किया था, ठीक है। और इनके बाद बात करने वाले हैं जो इल्तुतमिश हैं उनका जो समय काल देखें तो 1211 माना जाता है। रजिया सुल्तान का अगर हम शासनकाल देखें तो 1236 माना जाता है एक बेसिक रूप में। और बलबन का शासनकाल देखने की कोशिश करें तो बारह सौ उनचास माना जाता है। एक बेसिक रूप में ये भी एक जानकारी रख सकते हैं, थोड़ा सा रिलेट कर सकते हैं। हालाँकि जब हम हिस्ट्री पढ़ाएंगे तो सारा कुछ डीप में डिस्कस कर देंगे। अब इनको भी आप Current Affairs से रिलेट कर सकते हैं, जैसे कि नीति आयोग है, नीति आयोग के द्वारा एक साल में कौन कौन सा Current Affairs, जब, जब भी आपका एग्जाम है उससे एक साल पीछे जाएंगे और नीति आयोग के द्वारा कौन कौन सी काम किया गया है, कौन कौन से काफ़ी नीति आयोग काफ़ी सारे इंडेक्स जारी करता है, जैसे कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट नीति आयोग के द्वारा जारी किया जाता है, स्कूल इंडेक्स इस, आ, नीति आयोग के द्वारा, मतलब एजुकेशन से रिलेटेड जो इंडेक्स होता है नीति आयोग के द्वारा जारी किया जाता है, हेल्थ इंडेक्स नीति आयोग के द्वारा जारी किया जाता है, ना जाने बहुत सारे इंडेक्स जारी किया जाता है, पाँच या छः इंडेक्स। तो आपको इन सभी के बारे में थोड़ा बहुत तो ज्ञान होना ही चाहिए। मैं हमेशा बोलता हूँ अगर आप Current Affairs पढ़ते हैं तो सही से पढ़ना है। हाल ही का इनका स्थापना 1 जून 2015 को किया था और नीति आयोग का जो अध्यक्ष होता है ना वो कौन होता है, नरेंद्र मोदी होता है, ठीक है। कभी कभी ये भी पूछ ले, पहले उनका जो स्थापना भी पहले योजना आयोग हुआ करता था, अगर आप लोग थोड़ा पहले पढ़ते होंगे दो हज़ार सोलह, 2016 में, तो आप लोग योजना आयोग काफ़ी ज़्यादा सुनते हो, बस उसी को चेंज करके नीति आयोग। अच्छा, ये नीति आयोग का उद्देश्य क्या होता है? बस सिंपल उद्देश्य है किस तरह जो भारत है उनको आगे की ओर ले जाना है, नीति बनाना, नया नया प्लानिंग देना, ठीक है। ये एक संवैधानिक निकाय नहीं, बेसिक रूप में ये भी जान सकते हैं कि हम जब संविधान पढ़ते हैं, जब पॉलिटी पढ़ाएंगे तो कहीं आपको नीति आयोग के बारे में हम चर्चा नहीं करेंगे, क्योंकि ये संविधान आयोग नहीं, इनको सरकार को सपोर्ट करने के लिए है ना, बैक सपोर्ट देने के लिए नीति आयोग को बनाया गया है। एक बेसिक रूप ये चीज जानकारी रख सकते हैं, ठीक है। और कई सारा इंडेक्स जारी करते हैं यहाँ पे। क्वेश्चन नाइन देखिए यहाँ पे, किसी देश की प्रति व्यक्ति आय प्राप्त की जाती है, तो प्रति व्यक्ति आय कैसे प्राप्त सकते हैं? मतलब टोटल इनकम पहले तो पता होना चाहिए, जो नेशनल का इनकम होती है, ठीक है। नेशनल इनकम यहाँ पे आपको पता जब हो जाएगी, और जो जितना जनसंख्या है, ठीक है, जितना जनसंख्या है यहाँ पे, कहीं यहाँ पे लिखा क्यों नहीं रहा है, हाँ, जितना जनसंख्या है उनको डिवाइड कर देंगे तो फिर आपको जो प्रति व्यक्ति आय है पर आराम से पता हो जाएगी। बेसिक रूप में ये सब चीज़ तो बेसिक क्वेश्चन है, और हम एक्सपेक्ट भी करेंगे आप लोग से कुछ बेसिक क्वेश्चन आ जाए, मुझे भी खुशी मिल जाए, आप लोग का ज़्यादा से ज़्यादा सिलेक्शन हो जाए। तो यहाँ पे देखिए जनसंख्या नहीं हो जाएगा, राष्ट्रीय आय नहीं हो जाएगा, ऑप्शन सी करेक्ट आंसर हो जाएगा। अच्छा, नेशनल आय का गणना कौन करती है? तो वित्त मंत्रालय का एक विभाग है जिनका नाम एनएसओ है, इनके द्वारा इनका इनका गणना किया जाता है। हाल ही का जो जन जनसंख्या है, इनका जो जनसंख्या से रिलेटेड वर्क केंद्र सरकार के अंतर्गत आता है, जैसे कि जनगणना वगैरह सुनते होंगे। अगर आप बिहार से तो बिहार अभी बिहार में अभी जनगणना चल रहा है, है ना। हाल ही का ये अधिकार तो सेंट्रल गवर्नमेंट के पास है ही, मगर अब राज्य सरकार को मन हो गया कि चलो मैं करवाता हूँ। हाल ही का ये सब सारा काम जनसंख्या वगैरह जो जनसंख्या का गणना है वो किस केंद्र सरकार के अंदर जिम्मेदारी, मगर राज्य सरकार को मालूम ही क्या मन में आ गया तो वो भी सोचा चलो मैं भी जन मैं भी जनगणना करवा लेता हूँ अपने अकॉर्डिंग, है ना। तो एक बेसिक रूप में ये भी आप जानकारी रख सकते हैं यहाँ पे, है ना, कुछ खास नहीं यहाँ पे। ना आगे यहाँ पे देखने की कोशिश करें नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, समझ पा रहे हैं ना? अगर कोई भी डाउट है तो ऐसा नहीं कि आप कमेंट नहीं कर सकते, बेहिचक कमेंट क्या कीजिए, हम आप लोग के लिए ही हैं। बिहार में अठारह सौ सत्तावन विद्रोह का नेतृत्व किसके द्वारा किया गया था? नाना साहब के द्वारा किया गया था। अच्छा, ये नाना साहब है ना, नेतृत्व किया था कानपुर में किया था। कहाँ पे? तो कानपुर में किया था। तात्या टोपे ने ही उसको नेता के रूप में एक दर्जा दिया था यहाँ पे, एक बेसिक रूप में। अठारह सौ सत्तावन क्रांति में नाना साहब का काफी ज्यादा योगदान रहा था। हाल ही का तात्या टोपे का भी योगदान रहा था। ये जो लिखा है ना कि अठारह सौ सत्तावन क्रांति ना, अच्छा स्टार्ट कहाँ से होती है? मेरठ से स्टार्ट होती है, ठीक है। किस तारीख को स्टार्ट होती है? तो 10 मई को स्टार्ट होती है। बेसिक रूप में ये भी आप एक जानकारी रख सकते हैं, ठीक है। आ, क्योंकि आप एग्जाम हॉल में जाते हैं तो एक्स्ट्रा जब भी आपको क्वेश्चन पढ़ते हैं इनसे, इनके अलावा भी चार पांच पॉइंट एक्स्ट्रा आप जानकारी रखिए। कुंवर सिंह का काफ़ी ज़्यादा योगदान रहा था अठारह सौ सत्तावन क्रांति के बिहार में, ठीक है। तो हाल ही का इनके बारे में तो और भी कुछ डिटेल में पढ़ना है, ठीक है। हालांकि ये जगदीशपुर से आते थे, तो एक बेसिक रूप में मौलवी अहमद अली कोई रिलेट नहीं करता है, मगर मोहम्मद मोहम्मद है ना लियाकत अली, ठीक है, जिनका योगदान इलाहाबाद में अठारह सौ सत्तावन क्रांति में होता है। तो एक बेसिक रूप में ये भी आप एक जानकारी रख सकते हैं। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं यहाँ पे। तो गाइस आज की क्लास यहीं पे हम खत्म करते हैं। दस क्वेश्चन ही है, बट देखिए हम बहुत ही कम क्वेश्चन प्रोवाइड करते हैं, जितना ही क्वेश्चन प्रोवाइड करते हैं काफ़ी एक महत्वपूर्ण होता है आपके एग्जाम। क्लास ज्वाइन करना चाहते हैं BiharLRC या BTSC के लिए ज्वाइन कर सकते हैं, दोनों एक ही रहेगा, चार सौ निन्यानवे रहेगा। और स्पेशली हम जीएस सेक्शन देखेंगे। याद रखिए जब तक आपका एग्जाम तो ज्वाइन कर सकते हैं। इनके अलावा अगर आपके मन में कभी हिस्ट्री कमजोर लग रहा है तो हिस्ट्री भी पढ़ सकते हैं, जिसमें हम topic by topic class, topic by topic video and topic by topic class notes provide करने वाले हैं। हिस्ट्री, पॉलिटी, ज्योग्राफी, इकोनॉमिक्स या कोई सा भी सेक्शन ज्वाइन कर सकते हैं दो सौ उनचास रुपये में। तो आज के लिए केवल इतना ही। Thank you. इस ऐप को डाउनलोड कर लीजिएगा, इस ऐप पे आपको काफ़ी कुछ मिल जाएगा, ठीक है। इनके अलावा भी एसएससी वगैरह का तैयारी करते हैं तो वहाँ से आपको फ्री ऑफ कॉस्ट काफ़ी कंटेंट आपको मिल जाएगा, test series, mock test series, previous year सारा इस पर आपको मिल जाएगा। Thank you, have a nice day.